नमस्कार दोस्तों, मैं हूं RanaPratapRoy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है HealthAndBeautyTips by RanaPratapRoy, यानी कि मैं। दोस्तों आप लोगों का हमारे चैनल पर बने रहने के लिए और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आ, आप लोगों की सहयोग से हमारा चैनल बहुत आगे को बढ़ रहा है और उसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूँ। दोस्तों मैं कोशिश करता हूँ और दूसरे चैनलों की अपेक्षा कुछ अच्छा कंटेंट देने के लिए जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद हो, खाली व्यू पाने के लिए ही नहीं, आपका फ़ायदा भी होना चाहिए। तो इसी कड़ी में आज मेरा वीडियो है, तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है और मैं आज इस वीडियो में बहुत ही एक ऐसा टिप्स बताने वाला हूँ जिसको खा करके आप बहुत ही जल्दी परमानेंट मोटे तगड़े हो सकते हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर पहले से ही आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों काफ़ी लोग कमेंट करते हैं, काफ़ी लोग क्वेश्चन करते हैं कि सर जो गुड हेल्थ कैप्सूल है या गुड हेल्थ सिरप है उसको लेने के बाद मुझे फ़ायदा नहीं हुआ है, या फिर कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि ये जो कैप्सूल है ये आ, आ, सही नहीं है, ये स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है और इसको मैंने खा लिया और खाने के बाद फ़ायदा तो हुआ लेकिन दोबारा से मैं आ, वैसे ही स्थिति में आ गया जैसे कि पहले था। तो ये सब परेशानियाँ होती है, तो उन सब परेशानियों से कैसे निपटा जाए उसके लिए मैंने एक ख़ास नुस्खा बनाया है जिसको मैंने खुद अपने ऊपर इस्तेमाल नहीं किया है। मेरे कुछ पेशेंटों को मैंने ये नुस्खा बताया है। वैसे ये जो नुस्खा जो है ये सभी जानते हैं इसके बारे में, लेकिन जानते हुए भी लोग इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं और मैंने कुछ लोगों पर इसका प्रैक्टिकल किया जो गुड हेल्थ ले रहे थे, उन लोगों को दिया और देने के बाद में उन लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ और वास्तव में उनका जो वज़न था वो बढ़ा और छोड़ने के बाद भी उनका वज़न घटा नहीं। दोस्तों ये सभी पेशेंट जो है ये गुड हेल्थ कैप्सूल ले रहे थे। देखिए मैं किसी को गुड हेल्थ लेने की सलाह नहीं देता। मेरे को लगता है कि गुड हेल्थ कैप्सूल के अंदर चूँकि कंपनी ने ये अनाउंसमेंट नहीं किया है कि गुड हेल्थ के अंदर कोई स्टेरॉयड आदि होता है, लेकिन मुझे लगता है कि इसका इतना जल्दी काम करने के पीछे का कारण है इसके अंदर चाहे वो आयुर्वेदिक हो या एलोपैथिक हो या किसी भी फॉर्म में हो, स्टेरॉयड मौजूद है और इसी की वजह से ये इतना ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो आ, आप ले चुके हैं, ले रहे हैं, तो उसके साथ साथ क्या किया जाए कि मोटे तो हो गए हैं लेकिन उसको परमानेंट बना के रखने के लिए क्या करना पड़ेगा। कुछ फूल तो गए हैं लेकिन उसके अंदर कुछ माल तो भरना है, तभी तो वो परमानेंट रहेगा, वरना तो पानी ही भर जाएगा ना बॉडी में। तो इसलिए मैंने क्या किया, एक नुस्खा जो है उसको, एक फार्मूला है उसको मैंने लिस्टेड किया और लिस्टेड करने के बाद में मैंने कुछ पेशेंटों को दिया कि इस लिस्ट को फॉलो करिए और इसी के हिसाब से कुछ समय तक काम करिए, फिर आप नतीजा देखिए। मैंने क्या किया, उन लोगों को सलाह ये दी कि आप रोज़ाना रात को सोने से पहले एक मुट्ठी काला चना, किशमिश दो चम्मच, जो किशमिश होता है ना उसके छोटे चम्मच का दो चम्मच किशमिश लेना है आपको, आ, पाँच काजू बादाम लेना है और पाँच आपको आ, जो बादाम है वो लेना है। इन सभी सामग्रियों को एक गिलास में ले लीजिए और उसमें पानी डाल दीजिए और उसमें डेढ़ चम्मच आप इसबगोल का डाल दीजिए। सत इसबगोल मार्केट में मिल जाता है, सत इसबगोल के नाम से ये आ, हर जगह पर मिल जाता है। तो अलग-अलग स्थान पर इसका अलग-अलग नाम हो सकता है, लेकिन हर जगह मिल जाता है ये इसबगोल के नाम से। तो इसबगोल इसलिए मिलाया हमने ताकि ये आ, आपका जो धातु है उसको शांत रखे, आपका पाचन तंत्र को सही रखे। ये जो इसबगोल होता है इसके अंदर पानी को धारण करने की बहुत ज़्यादा क्षमता होती है। ये आपका जो कॉन्स्टिपेशन है उसको रेगुलर रखे, इसलिए मैंने इसमें इसबगोल का इस इसबगोल को शामिल किया है। आपको चना लेना है, किशमिश लेना है, बादाम और काजू, ये सामग्रियाँ इसबगोल के साथ में मिला करके आप रात को एक गिलास में भिगो कर रख दीजिए। सुबह को उठ के आप कुला कर लीजिए और कुला करने के बाद आप उस पानी को पी लीजिए। ठंड का मौसम है देखिए, तो आप उसमें थोड़ा गुनगुना पानी भी ऐड कर सकते हैं और उसको पी लीजिए आप। और पीने के बाद आप फ्रेश हो लीजिए। फ्रेश होने के बाद में आपका पेट अच्छे से साफ़ हो जाएगा। उसके बाद में आप जो आपने भिगो के रखे थे उनको आप आ, गन्ने का गुड़ से आप खाइए। अगर आप डायबिटिक है तो आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप डायबिटिक नहीं हैं तो ही ये सब करें। डायबिटिक पेशेंट अगर है तो आपको ये नुकसान दे सकता है। तो आ, दोस्तों आप गुड़ के साथ में लीजिए और गुड़ के साथ में खाने के बाद में आप आधा या एक घंटे के बाद आप एक गिलास दूध पी सकते हैं, अन्य कोई फल फ्रूट ले सकते हैं। ये नियमित रूप से आप करते रहिए रोज़ाना सुबह सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम भोजन करिए, खाना खाइए। खाने में आपका रोटी चावल जो भी घर का बना हुआ खाना है वो हो सकता है। आपको ज़्यादा भूख लगेगी इसलिए आपको बार-बार खाना पड़ेगा और पानी भी उस हिसाब से पीना पड़ेगा। देखिए ठंड का मौसम है इसलिए आपको पानी भी बार-बार पीना पड़ेगा। पानी पीते समय ये ध्यान रखना है आप ज़्यादा ठंडा पानी भी ना पीजिए और गर्म पानी भी ना पीजिए। आप पानी का ठंड ख़त्म करके पानी को पीजिए।
और आपको फास्ट फूड बिल्कुल ले, नहीं लेना है, नॉन वेज का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। अगर आप नॉन वेज लेने वाले हो, लेते हो तो आप थोड़ा बहुत ले सकते हो। ज़्यादा मोटे होने के चक्कर में, ज़्यादा बॉडी बनाने के चक्कर में नॉन वेज का इस्तेमाल आप ज़्यादा नहीं करिए। आप शाकाहारी भोजन का इस्तेमाल करिए, एक्सरसाइज करिए नियमित रूप से, योगाभ्यास करिए। आपका पेट का पाचन तंत्र अगर ठीक नहीं है, पेट गड़बड़ कर रहा है, पेट में गैस अपच हो रहा है, देखिए ज़्यादा गैस होता है तो आप कोई एंटासिड ले सकते हैं, और वरना आप एरिस्टोजाइम सिरप का ज़रूरत पड़ने पर आपको लगे कि हाजमा ठीक से नहीं हुआ है तो उस समय ले सकते हैं। जब आपको लगे कि इसकी ज़रूरत नहीं है तो आप उसको नहीं लीजिए। गुड हेल्थ कैप्सूल या सिरप का इस्तेमाल सुबह शाम दो टाइम जो कर रहे हैं आप उसको करते रहिए एक महीने तक, और उसके बाद में आप एक एक बार लीजिए, जैसा कि मैंने पहले, पहले के वीडियोस में बताया है। आप इसका इस्तेमाल इस प्रकार से कर सकते हैं। देखिए, मेरे मना करने के बावजूद भी काफ़ी लोग गुड हेल्थ लेते हैं, तो इसलिए मैं गुड हेल्थ लेने वालों को वालों के लिए ही बता रहा हूँ ये नुस्खा। जो गुड हेल्थ ले रहे हैं, जो नहीं ले रहे हैं गुड हेल्थ, तो उनके लिए ये नुस्खा तो है, लेकिन गुड हेल्थ लेने की मैं सलाह नहीं दूंगा। तो दोस्तों, ये जो आ, मैंने कुछ पेशेंट को जो गुड हेल्थ ले रहे थे उनको मैंने ये नुस्खा दिया, और देने के बाद में मैंने यकीन मानिए आप, उनका 8 से 10 किलो वज़न उनका डेढ़ दो महीने में बढ़ गया है। और उसके बाद में जब उन्होंने गुड हेल्थ को आ, लेना कम कर दिया या छोड़ दिया, उसके बाद भी उनका वज़न घटा नहीं है और अपने आप को हेल्दी और ताकतवर महसूस करते हैं। गुड हेल्थ हेल्प करता है आपको मोटा करने में, लेकिन आपको मोटा होने के साथ साथ आपके अंदर ताकत और स्टेमिना को भर देना ये गुड हेल्थ का काम नहीं है। उसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सरसाइज, योगा, खाना पीना आदि दिनचर्या को ठीक करना पड़ेगा, तभी आप परमानेंटली मोटे तगड़े हो सकते हो। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि मेरे इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर होगा, और अगर हमारे वीडियो से आप लाभान्वित होते हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, वो बाद में भी कर सकते हैं और चाहे तो अभी भी कर सकते हैं। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आप, क्योंकि हमारे चैनल पर इस प्रकार के वीडियोस नियमित रूप से आती रहती है। बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस कर लेना। तो दोस्तों, इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।